आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों ने दो चर्चित मुद्दे मामले देखे थे। पहला मामला है अयोध्या का विवाद। आप देखते हैं कि राम जन्मभूमि को लेकर जो विवाद था, बाबरी मस्जिद को लेकर, उस पर विस्तार से हम लोग चर्चा किए थे। फिर दूसरा मामला आपका बनारस का है, ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर, और कहते हैं कि शिव भगवान के मंदिर को तोड़कर ये मस्जिद बनाई गई है, तो उसकी पूरी कहानी हम लोगों ने देखी थी, उस पर भी बात की थी। अगर आपकी दिमाग में इन दो मामलों से संबंधित कोई भी सवाल है तो इन क्लासों को आप लोग कवर कर लीजिए, आपके हर सवाल का जवाब बहुत ही आसान शब्दों में आप लोगों को मिल जाएगा। और सामान्य ज्ञान के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसी में ये क्लासें आपको मिल जाएंगी। तीसरा मुद्दा आता है, तीसरा मामला है कृष्ण भगवान के जन्म स्थान को लेकर, mathura की बात कर रहा हूं। और आप सभी जानते हैं कि यहाँ भी हिंदू और मुस्लिमों के बीच विवाद बना हुआ है, तो इस मुद्दे के बारे में भी हम लोग विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। और भी जो आपके मुद्दे बकाया हैं जहाँ हिंदू मुस्लिमों के बीच विवाद बना हुआ है, उन पर भी समय समय पर हम लोग बात करते रहेंगे। ठीक है, ये आप देखिए ईदगाह मस्जिद देखने को मिलेगी और बगल में आप लोगों को श्री कृष्ण भगवान का मंदिर देखने को मिलेगा। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है, एक बार इन तीनों स्थानों को आप लोगों को बता देता हूं। और एशिया में आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है, और भारत में आप लोग जाएंगे उत्तर प्रदेश। और आपको बता दूं जितने ये सामाजिक धार्मिक मुद्दे हैं उससे कहीं ये राजनीतिक मुद्दे भी बन जाते हैं और इन पर खूब राजनीति भी होती है। और आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए क्योंकि विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 80 सीटें हैं। लखनऊ इसकी राजधानी है और आप देखें इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। और आप लोगों को एक और बात मालूम होना चाहिए कि कहा जाता है ऐसा कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, इसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। और प्रधानमंत्रियों की सूची उठा के आप लोग देखेंगे ना तो आपको मालूम ही चलेगा कि अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। ठीक है, और इसमें आप देखेंगे कि अयोध्या आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा, ये आपका बनारस है, क्या है, वाराणसी आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, और ये अयोध्या है। और फिर आप लोग यहाँ जाएंगे तो आप लोगों को mathura देखने को मिल जाएगा। और mathura आप लोग जाते रहते होंगे, देखिए mathura है। तो आप देखेंगे कि mathura में श्री कृष्ण जन्मभूमि स्थान परिषद में जो मंदिर बना हुआ है उसी से सटी खड़ी है यह ईदगाह मस्जिद, जो विवाद का कारण है। अब आप लोग कहोगे कि ये कृष्ण भगवान कौन थे?
ये भी बात तो आती है। तो आप सभी जानते हैं कि हिंदू धर्म में भगवान मानते हैं श्री कृष्ण भगवान, और ये विष्णु के आठवें अवतार माने जाते हैं। कन्हैया, श्याम, गोपाल, केशव, द्वारका, द्वारकेश, द्वारकाधीश, वासुदेव, इन सभी नामों से इन्हें आप लोग बुलाते हैं। और आप सभी लोगों ने महाभारत देखी होगी, भगवत गीता पढ़ी होगी, तो आप देखते हैं कि अर्जुन को किस तरह से मोटिवेट करते हैं कृष्ण भगवान। और ऐसा कहा जाता है कि दुनिया के पहले मोटिवेशनल स्पीकर थे कौन? कृष्ण भगवान। समझ रहे हैं आप लोग? आप लोग देखते रहते हैं ना कि अब जब आप लोगों का निराश होते हैं, मन नहीं लगता है, तो आप लोग कोई वीडियो देखते हैं, कोई कथन पढ़ते हैं, इस तरह की कहानी पढ़ते रहते हैं। तो अर्जुन भी आप देखते हैं कि लड़ने के लिए तैयार नहीं हो रहे थे, तो उन्हें इन्हीं ने ज्ञान दिया था। और आज भी आप देखिए उस समय जो उन्होंने कहा वो आज भी लोग मानते हैं और उनके बताए रास्तों पर चलते हैं। इनकी माँ की अगर हम लोग बात करें तो देवकी इनकी माँ का नाम था, वासुदेव इनके पिता का नाम था। और आप देखते हैं कि इनके पालक यानी कि जिन माँ पिता ने पाला है उनका यशोदा उनकी पालक माँ थी और नंद बाबा उनके पालक पिता थे, जिन्होंने पालन पोषण किया, जन्म दिया देवकी और वासुदेव ने, और आप देखें पाला यशोदा और नंद बाबा ने। और अदालत में कहा गया कि जिस जगह पर यह ईदगाह मस्जिद बनाई गई है वहीं पर कंस का वो कारागार था जहां पर श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। और मुझे लगता है कि यहाँ भी आप लोगों को महाभारत देख लेनी चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि कंस जो था ये अत्याचारी शासक था, राजा था, और इससे किसी ने कह दिया, भविष्यवाणी कर दी कि तुम्हारी मौत तुम्हारी बहन के बेटे से ही होगी, तो ये अपने बहनोई यानी कि अपनी बहन के पति को और बहन को कारागार में डाल देता है और उनकी जो भी बेटे बेटी होती हैं, संतानें होती हैं, उन्हें मारता जाता है। और कृष्ण भगवान उनमें से बच निकलते हैं और उसकी अपनी कहानी है। फिर आप देखते हैं कृष्ण भगवान ही उसका वध कर देते हैं। तो उसी कारागार की बात हो रही जहां कृष्ण का जन्म हुआ था। और मुगल सम्राट औरंगजेब के बारे में पढ़े होंगे मध्यकालीन भारत में। इसने सोलह सौ उनहत्तर से सत्तर के दौरान श्री कृष्ण जन्म स्थल पर बने मंदिर को तोड़ दिया, वहां पर इस ईदगाह मस्जिद का निर्माण करवा दिया था। और देखिए औरंगजेब ने कई, ऐसा कहा जाता है जो काम किए उसके कारण आज भी हिंदू मुस्लिमों में विवाद बना हुआ है। और कई किताबें आप लोग पढ़ेंगे, इतिहास पढ़े होंगे, तो ऐसा कहा जाता है कि मंदिरों में धन छुपा होता था, तो इसका उद्देश्य आप देखेंगे धन लूटना होता था मंदिरों को। और ऐसे कई उदाहरण भी मिलते हैं जहां इसने मस्जिदें भी तोड़ी हैं और मंदिरों को दान भी दिया है। तो अपनी अपनी सब इतिहास है, अब आप किसको मानते हैं ये अपना रहता है।
और आप देखेंगे कि फिलहाल ये मामला एक बार फिर से कोर्ट में पहुंच चुका है। हिंदी हिंदू पक्षकारों ने मांग की है कि इस मस्जिद परिसर के सर्वे के लिए एक टीम का गठन किया जाए जो मुआयना करके बताए कि क्या इस मंदिर परिसर में हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां और प्रतीक के चिन्ह मौजूद हैं। तो ये जो ये बताते हैं यहाँ पर इस मस्जिद से पहले हिंदुओं का मंदिर हुआ करता था। लोग ऐसा मानते हैं देखिए कि ऐसा औरंगजेब ने किया। श्री कृष्ण जन्मस्थान सेवा संस्थान और शाही मस्जिद ईदगाह के बीच पहला मुकदमा 1832 में शुरू हुआ था और तब से लेकर विभिन्न मसलों को लेकर कई बार मुकदमेबाजी हुई, लेकिन जीत हर बार कृष्ण श्री कृष्ण जन्म स्थान सेवा संस्थान की हुई है। और श्री कृष्ण जन्म स्थान सेवा संस्थान के सदस्य गोपेश्वर नाथ चतुर्वेदी ने बताया कि पहला मुकदमा 1832 में हुआ था। अताउल्ला खान ने 15 मार्च 1832 में कलेक्टर के यहाँ प्रार्थना दिया प्रार्थना पत्र, जिसमें कहा कि 1815 में जो नीलामी हुई थी उसको निरस्त किया जाए और ईदगाह की मरम्मत की अनुमति दी जाए, ईदगाह मस्जिद की। 29 अक्टूबर 1832 को आदेश कलेक्टर डब्ल्यू एच टेलर ने आदेश दिया, जिसमें नीलामी को उचित बताया गया और कहा कि मालिकाना हक पटनीमल राज परिवार का है। फिर गोपेश्वर चतुर्वेदी ने बताया कि इस नीलामी की जमीन में ईदगाह भी शामिल थी और इसके बाद तमाम मुकदमे हुए अठारह में, 1921 में, 1923, 1929, 1932, 1935, 1955, 1956, 1958, 1959, 1961, 1964, 1966 में भी मुकदमे चले। और श्री कृष्ण जन्म स्थान की तेरह दशमलव सैंतीस एकड़ जमीन पर मालिकाना हक को लेकर कई लोग कोर्ट भी गए। इस जमीन के ही एक हिस्से पर आप देखेंगे शाही ईदगाह बनी हुई है, मस्जिद बनी हुई है। और हिंदू पक्ष का दावा है कि भगवान कृष्ण के आठवें अवतार श्री कृष्ण का जन्म स्थान उसी ढांचे के नीचे है जहां पर प्राचीन केशव राय मंदिर हुआ करता था। और दावा यह भी किया जाता है कि 1935 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बनारसी के हिंदू राजा को mathura की अविवादित जमीन के अधिकार सौंप दिए थे। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यावन में श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट बनाकर तय हुआ था कि यहाँ दोबारा भव्य मंदिर का निर्माण होगा। वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में श्री कृष्ण जन्म स्थान सेवा संघ नाम की संस्था का गठन हुआ और जिसने मुस्लिम पक्ष से समझौता कर लिया था। और क्या था एक समझौता उन्नीस सौ अड़सठ का, इसके बारे में भी याद रखिएगा। ये उन्नीस सौ इक्यावन में श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट बनाकर यह तय किया गया कि वह दोबारा भव्य मंदिर का निर्माण होगा, ट्रस्ट उसका प्रबंधन करेगा। इसके बाद उन्नीस सौ अंठावन में श्री कृष्ण जन्म स्थान सेवा संघ नाम की संस्था का गठन हुआ। कानूनी कानूनी तौर पर इस संस्था को जमीन पर मालिकाना हक हासिल नहीं था, लेकिन इसने ट्रस्ट के लिए तय सारी भूमिकाएं निभानी शुरू कर दी और इस संस्था ने उन्नीस सौ चौंसठ में पूरी जमीन पर नियंत्रण के लिए एक सिविल केस दायर किया, लेकिन उन्नीस सौ अड़सठ में खुद ही मुस्लिम पक्ष के साथ समझौता कर लिया और इसके तहत मुस्लिम पक्ष ने मंदिर के लिए अपने कब्जे की कुछ जगह छोड़ी और उन्हें मुस्लिम पक्ष को उसके बदले पास की जगह दे दी गई है। तो ऐसा समझौता हुआ जिसके नाम आप देखिए जमीन पर कब्जा ही नहीं है, उससे समझौता होता है। तो ये भी विवाद बना हुआ है।
श्री कृष्ण जन्मभूमि पर धार्मिक अतिक्रमण के खिलाफ केस को लेकर सबसे बड़ी रुकावट एक और है, प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991। इसकी काफ़ी चर्चा होती रहती है, तो इसके बारे में आप लोग जरूर जान लीजिएगा। अभी अदालत में ये मामला पेंडिंग है, क्या होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन आप देखिए कि ऐसा माना जाता है कि हमारे देश में 3000 से ज़्यादा ऐसे स्थान हैं जहां हिंदुओं और मुस्लिमों के बीच विवाद का कारण बना हुआ है। और एक मामले ने आप देखिए कितना दंगे करवाए, कितना खाई पाट दी दो समुदाय के बीच। इन सबको ध्यान में रखते हुए 1991 में धार्मिक स्थल कानून आया था, जिसे आप लोग places, place of worship act 1991 के नाम से जानते हैं। 1991 में नरसिम्हा राव की सरकार में पास हुए प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 में कहा गया कि 15 अगस्त 1947 को देश की आज़ादी के समय धार्मिक स्थलों का जो स्वरूप था उसे बदला नहीं जा सकता है। यानी कि 15 अगस्त 1947 के जिस धार्मिक स्थल पर जिस संप्रदाय का अधिकार था आगे भी उसी का रहेगा। और इस एक्ट से अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि को अलग रखा गया था, क्योंकि ये मामला पहले से ही आप देखें कोर्ट में पेंडिंग में पड़ा हुआ था। और एक बात और याद रखिएगा कि देखिए 15 अगस्त 1947 के पहले हम आज़ाद नहीं हुए थे, हम लोग अंग्रेजों के अधीन थे। और आप देखिए कि उस समय ना तो हमारे पास हमारे पास स्वतंत्र सरकार थी, न्यायपालिका ना तो स्वतंत्र न्यायपालिका थी। तो ये कह दिया गया कि 15 अगस्त 1947 के पहले जो कुछ भी हुआ, चाहे वो मंदिर तोड़े गए हों, मस्जिदें तोड़ी गई हों या किसी और धर्म के स्थल तोड़े गए हों, उन सबको भूलना होगा। लेकिन 15 अगस्त 1947 जिस दिन हमें आज़ादी मिली, उस दिन वो तारीख तय कर दी गई कि इस दिन जहां मंदिर है वहां हमेशा मंदिर रहेगा, जहां मस्जिद है वहां हमेशा मस्जिद रहेगी, किसी भी धार्मिक स्थल में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। लेकिन आप देखेंगे कि इस कानून को ही चुनौती दी गई है। तो अब आप देखिए क्या होता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा इस कानून पर क्या सरकार क्या कहती है और आपकी कोर्ट क्या कहता है, ये भी हम लोग देखेंगे। चलिए, और कुछ आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं। और ये एक मुद्दे हैं, इन्हें आप लोग पढ़ते रहा करिएगा, समझते रहा करिएगा, ठीक है।